नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है वर्ष 2024 का पहला दिन, 1 जनवरी सोमवार। सबसे पहले आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। कुशल युवा कार्यक्रम के तहत चलाए जा रहे कोर्सेज का ऐसे उठाए लाभ। आज से बदल जाएंगे आपके जीवन से जुड़े ये नियम। बिहार के इस Helmet Man ने कईयों की बचाई जिंदगी। अब से रेल सफर में दिव्यांग जनों को मिलेंगी ये सुविधाएं। साउथ अफ्रीका के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच के लिए टीम इंडिया ने प्रैक्टिस सेशन में जमकर बहाया पसीना। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। भारतीय मानक ब्यूरो में 107 पदों पर निकली भर्ती। भारतीय मानक ब्यूरो की ओर से विभिन्न विभागों के अंतर्गत कुल 107 रिक्त पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह बीआईएस की ऑफिशियल वेबसाइट www.bis.gov.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 19 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार के पास अलग अलग पदों के लिए संबंधित फील्ड में इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन से लेकर मास्टर्स और पीएचडी की डिग्री होनी अनिवार्य है। साथ ही कुछ पदों के लिए उम्मीदवार के पास पाँच और कुछ के लिए दस वर्ष तक का कार्य अनुभव भी होना चाहिए। ऐसे में उम्मीदवार इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख ले। कुशल युवा कार्यक्रम के तहत चलाए जा रहे कोर्सेज का ऐसे उठाए लाभ। बिहार सरकार के श्रम संसाधन विभाग के द्वारा आईपीआरडी बिहार के तहत पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि राज्य सरकार द्वारा सात निश्चय योजना अंतर्गत आर्थिक हल युवाओं को बल के तहत युवाओं की कौशल क्षमता को बढ़ावा देने हेतु कुशल युवा कार्यक्रम के तहत कई कोर्सेज चलाए जा रहे हैं, जो रोजगार और स्वरोजगार से जुड़ने में सहायक की भूमिका निभाता है। बता दें कि युवाओं की क्षमता को बढ़ावा देने हेतु एवं उनके कौशल विकास में बढ़ोतरी के उद्देश्य से यह मिशन राज्य सरकार के द्वारा चलाया जा रहा है, जिसमें एसडीसी एवं बीएसडीसी दोनों समान हैं। युवक एवं युवती अपनी इच्छा अनुसार कहीं भी नामांकन ले सकते हैं। अगर इसके लिए पात्रता की बात करें तो युवा दसवीं पास होने चाहिए और उनकी उम्र 15 से 28 वर्ष के बीच होनी चाहिए। मालूम हो कि कोर्स की अवधि तीन महीने की होती है, जिसमें विद्यार्थी को प्रतिदिन चार घंटे केंद्र में उपस्थित रहते हुए दो पाठ्यक्रम दो दो घंटे सीखना अनिवार्य है। इस योजना के तहत जो कोर्सेज उपलब्ध है उनमें कंप्यूटर का स्मार्ट उपयोग, संवाद कौशल और व्यवहार कौशल प्रशिक्षण है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए www.skillmissionbihar.org या एक आठ शून्य शून्य एक दो तीन छह पाँच दो पाँच पर संपर्क कर सकते हैं। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे आनंद कुमार के बारे में। आनंद कुमार का जन्म आज ही के दिन 1973 में हुआ था। यह एक भारतीय गणितज्ञ, शिक्षाविद तथा बहुत सी राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय गणित की पत्रिकाओं के स्तंभकार है। उन्हें प्रसिद्धि सुपर तीस कार्यक्रम के कारण मिली। डिस्कवरी चैनल ने भी इनके कार्यों पर लघु फिल्म बनाई है। उन्हें बीबीसी के कार्यक्रमों में भी स्थान मिला है। ये अपने अनुभवों के बारे में भारतीय प्रबंध संस्थान अहमदाबाद, कई आईआईटी, ब्रिटिश कोलंबिया विश्वविद्यालय, टोक्यो विश्वविद्यालय तथा स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय में भाषण दे चुके हैं। आर्थिक रूप से कमजोर छात्रों को निःशुल्क शिक्षा देने के काम के कारण Limca book of world record में भी उनका नाम दर्ज हुआ है। टाइम पत्रिका ने सुपर 30 को बेस्ट ऑफ एशिया 2010 की सूची में भी स्थान दिया। इन्हें 2010 में institute of research and documentation in social sciences द्वारा एस रामानुजन पुरस्कार दिया गया। सुपर 30 को पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा के विशेष सिपहसालार राशिद हुसैन ने देश का सर्वश्रेष्ठ संस्थान कहा। न्यूज वीक पत्रिका ने आनंद कुमार के कार्यों का संज्ञान लेते हुए उनके संस्थान को 4 सर्वाधिक अभिनव संस्थान में स्थान दिया। उन्हें नवंबर 2010 में बिहार सरकार का सर्वोच्च पुरस्कार मौलाना अबुल कलाम आजाद शिक्षा पुरस्कार मिला। उन्हें जर्मनी के सैक्सोनी प्रांत के शिक्षा विभाग द्वारा सम्मानित किया गया। आनंद कुमार को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा राष्ट्रीय बाल कल्याण पुरस्कार प्रदान किया गया। कैलिफोर्निया के सैन जोस में ऑर्गेनाइजेशन की 25वीं सालगिरह के मौके पर एक समारोह में फाउंडेशन फॉर एक्सीलेंस द्वारा 46 वर्षीय आनंद कुमार को एजुकेशन एक्सीलेंस अवार्ड 2019 दिया गया। वर्ष 2021 का स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार सम्मान भी उन्हें प्राप्त हुआ है। आज से बदल जाएंगे आपके जीवन से जुड़े ये नियम। आज से नए साल की शुरुआत हो गई है। ऐसे में हर महीने की पहली तारीख की तरह 2024 के पहले महीने की पहली तारीख को भी आपके जीवन से जुड़े कई नियम बदलने वाले हैं, जिसमें आज से national payments corporation of India के द्वारा दिए गए निर्देश के अनुसार गूगल पे, पेटीएम और फोन पे जैसे पेमेंट्स ऐप और बैंकों के ऐसे यूपीआई आईडीज और नंबर डीएक्टिवेट कर दिए जाएंगे जो एक साल से ज्यादा समय से एक्टिव नहीं है। 1 जनवरी से सिम लेने के लिए डिजिटल केवाईसी कराना जरूरी होगा। आज से आईटीआर फाइलिंग के लिए जुर्माना देना पड़ सकता है। नए साल की शुरुआत से पार्सल भेजना महंगा हो सकता है। Overseas logistic brand Blue Dart ने पार्सल भेजने पर सात फीसदी तक का इजाफा किया है। हर महीने की पहली तारीख को गैस सिलेंडर के दाम तय किए जाते हैं। ऐसे में साल के पहले दिन आम आदमी को गैस सिलेंडर की कीमतों को लेकर बड़ा ऐलान हो सकता है। एक जनवरी से देश की कई बड़ी कार कंपनियों ने गाड़ियों के दाम बढ़ाने का फैसला किया है और साल 2024 से विदेशों में पढ़ाई कर रहे छात्रों को नौकरी के लिए पढ़ाई समाप्त होने से पहले वीजा अप्लाई करना पड़ेगा। बिहार के दूसरे पक्षी महोत्सव में देश विदेश के पक्षी विशेषज्ञ होंगे शामिल। बिहार के जमुई जिला स्थित नागी नकटी पक्षी अभ्यारण्य में बिहार का दूसरा पक्षी महोत्सव लगने वाला है, जिसमें देश विदेश के पक्षी विशेषज्ञ शामिल होंगे। मालूम हो कि महोत्सव का उद्देश्य आम लोगों को पक्षियों के बारे में अधिक जागरूक करना है। इस बारे में वन पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि दूसरे राज्य स्तरीय bird festival का आयोजन फरवरी के पहले सप्ताह में किया जाना है, लेकिन इसके ठीक पहले बिहार की राजधानी patna में पक्षियों को लेकर एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस का भी आयोजन किया जाएगा। इस महोत्सव के दौरान विभाग के द्वारा पक्षियों के आहार और व्यवहार के बारे में जानकारी देने के लिए अलग-अलग स्टॉल लगाए जाएंगे और साथ ही कई प्रकार के कार्यक्रमों का भी आयोजन किया जाएगा।
Bihar के इस Helmet Man ने कईयों की बचाई जिंदगी। Bihar के kaimur जिले के छोटे से जगह से आने वाले राघवेंद्र, जिन्हें Helmet Man के नाम से भी जाना जाता है, उनके द्वारा कितने लोगों की जान बचाई गई है। दरअसल सड़क हादसे में अपने दोस्त कृष्ण कुमार की मौत के बाद उन्होंने सड़क सुरक्षा की मुहिम चलाने का निर्णय लिया, जिसके तहत उन्होंने अब तक साठ हजार से ज्यादा हेलमेट पूरे देश में लोगों को फ्री में बांट चुके हैं, जिससे कई लोगों की जान बची है। मालूम हो कि उन्होंने अपनी इस मुहिम को जारी रखने के लिए अपनी नौकरी तक छोड़ दी और साथ ही उन्होंने अपना घर सहित सात बीघा जमीन भी बेच दिया। राघवेंद्र का मानना है कि देश में हर साल हजारों लोगों की सड़क हादसे में जान इसलिए चली जाती है क्योंकि वो हेलमेट नहीं पहनते, इसलिए उन्होंने अपनी जिंदगी को देश भर में सड़क सुरक्षा अभियान के लिए समर्पित कर दिया। गणतंत्र दिवस में Bihar के सात जिलों के प्रमुख व मुखिया परेड में लेंगे भाग। 26 जनवरी को नई दिल्ली में गणतंत्र दिवस के परेड में प्रखंड व पंचायत में बेहतर कार्य करने वाले प्रमुख व मुखिया को शामिल होने का अवसर प्राप्त हुआ है, जिसमें Bihar के भी सात जिलों के प्रमुख व मुखिया के नाम शामिल हैं। दरअसल बता दें कि पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार परेड में शामिल होने के लिए राज्य के सात जिलों से चार प्रमुख व तीन मुखिया का चयन किया गया है, जिसमें muzaffarpur जिले के औराई की प्रखंड प्रमुख अनामिका भारती, गया जिले के बेलागंज की प्रमुख कांति कुमारी, मधुबनी जिले के खजौली प्रखंड की प्रमुख उषा कुमारी, jehanabad के रतनी प्रखंड की प्रमुख सोनी कुमारी, सारण की देवधी पंचायत की मुखिया प्रियंका सिंह, samastipur के मोतीपुर की मुखिया प्रेमा देवी व मधुबनी के बनगामा दक्षिणी की मुखिया मनीषा देवी के नाम शामिल हैं। वहीं इन सभी जनप्रतिनिधियों को दिल्ली ले जाने की जिम्मेदारी नोडल पदाधिकारी के रूप में प्रभाष चंद्र झा, परियोजना प्रबंधक राज्य पंचायत संसाधन केंद्र patna को दी गई है। Bihar के इन विभूतियों को वर्ष 2023 में मिला पद्मश्री व अन्य अवार्ड। आज से नए साल 2024 की शुरुआत हो चुकी है और 2023 बीत चुका है। ऐसे में बीते साल हमारे Bihar के कई ऐसे विभूति रहे जिन्हें पद्मश्री व अन्य अवार्ड से सम्मानित किया गया और वर्ष 2023 उनके लिए काफी खास रहा, जिसमें शिक्षाविद सुपर 30 के संस्थापक आनंद कुमार को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा पद्मश्री से सम्मानित किया गया। तो वहीं इनके अलावा Bihar की सुभद्रा देवी को भी पद्मश्री से सम्मानित किया गया। nalanda जिला के कपिल देव प्रसाद को बावन बूटी साड़ी निर्माण के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया। गायिका रंजना झा को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से, ऋषिकेश सुलभ को संगीत नाटक अकादमी राष्ट्रीय पुरस्कार से, वरिष्ठ रंगकर्मी मिथिलेश राय को संगीत अकादमी पुरस्कार से, अभिनेता नीलेश मिश्रा को भी संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से, ठुमरी गायिका कुमुद झा को संगीत नाटक अकादमी राष्ट्रीय पुरस्कार से, बासुकीनाथ झा को साहित्य अकादमी अवार्ड, पंडित प्रेम कुमार मल्लिक को संगीत नाटक अकादमी राष्ट्रीय पुरस्कार से, शारदा सिन्हा और खान सर को Bihar केसरी सम्मान से सम्मानित किया गया है। Bihar के प्रथम मुख्यमंत्री श्री कृष्ण जी की जयंती पर राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर द्वारा Bihar केसरी सम्मान से Bihar के सत्रह विभूतियों को सम्मानित किया गया।
Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे सूफी सर्किट के बारे में। Bihar को भारतीय उपमहाद्वीप के पहले कुछ स्थानों के रूप में जाना जाता है, जहां रहस्यवादी सूफियों ने निवास किया था। इसके शुरुआती अनुयायी सूफीवाद के चिश्ती और सुहरावर्दिया आदेशों से संबंधित थे। कादरी आदेश, जिसे अब राज्य में मुख्य सूफी आदेश माना जाता है, उसके एक प्रमुख प्रतिनिधि थे। Bihar राज्य के औरंगाबाद जिले में स्थित अमझर शरीफ के सैयद मोहम्मद Bihar में सूफीवाद के आगमन के कारण सूफी संतों और उपदेशकों की मस्जिदों और खानकाहों का निर्माण हुआ और इसे शिक्षा के केंद्रों के रूप में बदल दिया गया। फुलवारी शरीफ में हजरत अताउल्लाह की मस्जिद, जो मुगल सम्राट अकबर के काल की एक शिलालेख है, यहाँ के मदरसे अभी भी छात्रों को इस्लामी धर्मशास्त्र पर ज्ञान प्रदान करते हैं। अमजर शरीफ, मनेर शरीफ, बिहार शरीफ और भी कितने मदरसे और मस्जिद सूफीवाद के प्रत्यक्ष का प्रमाण है। वास्तव में Bihar में सूफी संतों से जुड़े सैकड़ों पवित्र स्थान है, जहाँ सूफीवाद अभी भी एक संपन्न परंपरा है और कई महत्वपूर्ण सूफी केंद्र अभी भी पनप रहे हैं। आज यह क्षेत्र पर्यटकों के लिए एक महत्वपूर्ण केंद्र बन गया है। दसवीं पास युवाओं को Bihar में यहां मिलेगा रोजगार। Security and intelligence services limited के नियोजित भर्ती पदाधिकारी जितेंद्र सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि Bihar के पूर्णिया में दसवीं पास युवाओं को रोजगार उपलब्ध करवाने के लिए जिला प्रशासन के सहयोग से पूर्णिया के सभी थानों में सुरक्षा सैनिकों, सुरक्षा पर्यवेक्षकों और सीआईटी की भारी संख्या में बहाली की जाएगी, जिसके तहत तीस जनवरी को सहायक खजांची थाना परिसर में, चार को कस्बा थाना परिसर में, पांच को भवानीपुर थाना परिसर में, छह को के हॉट थाना परिसर में, सात को मधुबनी टीओपी परिसर में, आठ को मरंगा थाना परिसर में, नौ को मोहनपुर ओपी परिसर में, ग्यारह जनवरी को अकबरपुर ओपी परिसर में, बारह को चंपानगर ओपी परिसर में, तेरह जनवरी को श्रीनगर ओपी परिसर में, चौदह को रघुवंश नगर ओपी परिसर में, पंद्रह को बलिया ओपी परिसर में, सोलह को बायसी थाना परिसर में, सत्रह जनवरी 2024 को सदर थाना परिसर पूर्णिया में बहाली कार्यक्रम चलाया जाएगा, जिसमें भाग लेने के लिए इच्छुक उम्मीदवार को अपने संबंधित आवश्यक दस्तावेज, शैक्षणिक प्रमाण पत्र, एक पासपोर्ट साइज फोटो और आधार कार्ड की छाया प्रति लेकर आयोजन स्थल पर जाना अनिवार्य है। अब से रेल सफर में दिव्यांगजनों को मिलेंगी ये सुविधाएं। भारतीय रेलवे के द्वारा यात्रियों की सहूलियत के लिए कई कदम उठाए जाते हैं। इसी कड़ी में अब केंद्र सरकार के द्वारा दिव्यांगजनों के लिए एक नई सुविधा की शुरुआत की गई है। दरअसल इसके लिए केंद्र सरकार के द्वारा एक नया मसौदा के लिए दिशा निर्देश दिया गया है, जिसे रेलवे के नियमों में जोड़ने के बाद लागू किया जाएगा। वहीं फिलहाल इस मसौदे पर इससे जुड़े बाकी लोगों से और कार्यालयों से उनतीस जनवरी 2024 तक फीडबैक मांगे गए हैं। मालूम हो कि दिव्यांगजनों को दी जाने वाली सारी सहूलियत की रेलवे बोर्ड के द्वारा एक गाइडलाइंस तैयार की गई है और साथ ही एक अलग से वेबसाइट बनाने का भी फैसला लिया गया है, जिसमें दिव्यांगजनों की सारी सुविधाएं मौजूद होंगी। मालूम हो कि गाइडलाइंस के तहत दिव्यांग यात्रियों के लिए अलग से टिकट काउंटर बनाए जाएंगे, एक मोबाइल ऐप तैयार किया जाएगा जिस पर उनके लिए कैटरिंग की व्यवस्था होगी। स्टेशनों पर टेक्स्ट टू स्पीच सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी और साथ ही डिजिटल डिस्प्ले लगाई जाएगी जिसमें साइन लैंग्वेज के भी ऑप्शन दिए जाएंगे।
इंटर और मैट्रिक वार्षिक परीक्षा का मूल्यांकन नहीं कर पाएंगे छह सौ चौबीस शिक्षक। बिहार बोर्ड के द्वारा राज्य के सभी जिला शिक्षा कार्यालय को पत्र जारी कर यह जानकारी दी गई है कि मैट्रिक इंटर के मूल्यांकन से छह सौ चौबीस अनुदानित माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों के शिक्षकों को अलग रखा जाएगा। बता दें कि बिहार बोर्ड के द्वारा स्पष्ट कर दिया गया है कि निलंबित शिक्षकों को इंटर और मैट्रिक वार्षिक परीक्षा के मूल्यांकन कार्य में नहीं लगाया जाए। दरअसल मान्यता प्राप्त करने की शर्त को पूरा न करने के आरोप में दिसंबर के पहले सप्ताह में चार सौ उनतालीस माध्यमिक और सात उच्च माध्यमिक विद्यालयों की मान्यता को निलंबित किया गया था। वहीं इससे पहले अक्टूबर महीने में एक सौ अठहत्तर अनुदानित माध्यमिक विद्यालयों की मान्यता को निलंबित किया गया था। इसके अलावा बोर्ड के द्वारा उन शिक्षकों को भी डायरेक्टरी से हटाने का निर्देश दिया गया है जिनका नाम काली सूची में है। जिन बोर्ड ने राज्य के सभी जिला शिक्षा कार्यालयों को शिक्षक डायरेक्टरी अपडेट करने के लिए छठी बार मौका दिया है। शीतलहर में पशुओं की देखभाल के लिए आवश्यक सूचना। बिहार सरकार के पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के द्वारा आईपीआरडी बिहार के तहत पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि शीतलहर में पशुओं की देखभाल कैसे की जाए, जिसके तहत बताया गया है कि शीतलहर के दौरान पशुओं को सूखे एवं धुआं रहित स्थान पर भी रखें, पशुशाला को सभी तरफ से ढककर रखें, जाड़े में पशुओं के शरीर को ढककर रखें, पशुओं को हल्का गर्म पानी दिन में तीन चार बार दे, पशुओं को संतुलित एवं नमक इलेक्ट्रोलाइट से युक्त पूरक आहार दे और खल्ली एवं गुड़ अतिरिक्त मात्रा में दे ताकि शरीर गर्म रहे। इसके अलावा इस पोस्ट में यह भी जानकारी दी गई है कि पशुओं के साथ शीतलहर के दौरान क्या न करें, जिसके तहत बताया गया है कि शीत ऋतु में पशुओं को खुले में नहीं छोड़ना चाहिए, ठंडा भोजन एवं पानी पशुओं को नहीं देना चाहिए, पशुओं एवं मुर्गियों पक्षियों को नमीयुक्त या धुआं वाले स्थान पर नहीं रखना चाहिए और पशुओं के चारागाह के रास्ते में पशु शवों का निस्तारण नहीं करना चाहिए। patna पुलिस ने अवैध शराब के साथ दो तस्कर को किया गिरफ्तार। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी के मामले सामने आते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई कोशिशें की जा रही हैं। बता दें कि ताजा मामला बिहार की राजधानी patna का है, जहां कोतवाली थाना की पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर बड़ी कार्रवाई करते हुए कुरियर की आड़ में चल रहे अवैध शराब के काले कारोबार का भंडाफोड़ कर विदेशी शराब की बड़ी खेप बरामद की गई है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा इस दौरान दो तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है और साथ ही पुलिस ने एक स्कूटी और एक बाइक को भी बरामद किया है। वहीं फिलहाल पुलिस के द्वारा इस मामले की जांच पड़ताल की जा रही है। बिहार में कनकनी के साथ ठंड का आगाज। बिहार में कनकनी के साथ ठंड की शुरुआत हो चुकी है। patna सहित कई जिलों में अधिकतम तापमान सामान्य से नीचे है। मौसम विभाग के अनुसार अगले कई दिनों तक ऐसा ही मौसम बने रहने का पूर्वानुमान है। अधिकतम तापमान में दो से चार डिग्री की गिरावट व पछुआ के कारण ठंड में वृद्धि की संभावना है। दो से चार जनवरी के दौरान patna सहित दक्षिण भागों के उन्नीस शहरों के एक या दो स्थानों पर वर्षा की संभावना है। मौसम विभाग ने इसके लिए अलर्ट जारी किया कि एक या दो स्थानों पर वर्षा की संभावना है। मौसम विभाग ने इसके लिए अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के मुताबिक चक्रवाती हवाओं के प्रभाव से न्यूनतम और अधिकतम तापमान में कमी आई है। मौसम विभाग ने बिहार के दक्षिण पश्चिम और दक्षिण मध्य भाग में घना कोहरा रहने का अनुमान लगाया है। आईएमडी बिहार के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार आज राज्य के पश्चिमी और दक्षिण मध्य भागों के एक या दो स्थानों पर घना कोहरा छाए रहने की संभावना है। वहीं राज्य के पूर्वी और उत्तर मध्य भागों में अधिकांश स्थानों पर हल्के से मध्यम स्तर का कोहरा छाए रहने की संभावना है। राम मंदिर के नाम पर हो रही पैसों की ठगी, रहे सावधान। इन दिनों साइबर अपराध से जुड़े मामलों में लगातार वृद्धि होते जा रही है। इसी कड़ी में अब अयोध्या के भव्य मंदिर के नाम पर भी साइबर ठगों के द्वारा ठगी को अंजाम दिया जा रहा है। इसको लेकर विश्व हिंदू परिषद के द्वारा लोगों को चेतावनी देते हुए इस तरह से ठगी से बचने को लेकर आगाह किया गया है, जिसमें बताया गया है कि सोशल मीडिया पर मैसेज भेजकर लोगों से चंदा के नाम पर ठगी की जा रही है। इन संदेशों में क्यूआर कोड होता है जिस पर लिखा होता है कि स्कैन करके पेमेंट करें। वहीं इस मामले को लेकर गृह मंत्रालय, दिल्ली व उत्तर प्रदेश पुलिस को भी जानकारी दी गई है। बता दें कि विहिप के प्रवक्ता विनोद बंसल के द्वारा ट्वीट कर कहा गया है कि सावधान, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के नाम से फर्जी आईडी बनाकर कुछ लोग पैसा ठगी का प्रयास कर रहे हैं। गृह मंत्री कार्यालय, दिल्ली व उत्तर प्रदेश पुलिस को ऐसे लोगों के विरुद्ध विलंब कार्रवाई करनी चाहिए। श्री राम तीर्थ इस अवसर के लिए धन एकत्र करने के लिए किसी भी निकाय को अधिकृत नहीं किया है। जानिए 2023 में बिहार को मिली क्या क्या सौगात। आज से नए साल की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में पिछले साल यानी कि वर्ष 2023 में बिहार को कई सारी सौगातें मिली हैं, जिनमें patna से रांची और patna से हावड़ा के सफर के लिए वंदे भारत ट्रेन patna में बिहार संग्रहालय से शुरू होकर अटल पथ तक छह लेन की लोहिया पथ चक्र का उद्घाटन, देश के सबसे बड़े एग्जाम सेंटर बापू परीक्षा परिसर का उद्घाटन जो छह एकड़ में फैला हुआ है। patna मेट्रो की खुदाई के लिए पहली बार टीबीएम मशीन को जमीन के करीब सोलह मीटर नीचे उतारा गया। बिहार के स्टार्टअप्स के लिए patna के मौर्यालोक कॉम्प्लेक्स में को वर्किंग स्पेस बिहार हब का उद्घाटन, बिहार मौसम सेवा केंद्र का शुभारंभ, बिहार मौसम सेवा केंद्र द्वारा विकसित मोबाइल ऐप मौसम बिहार का लोकार्पण। nalanda जिले के बड़गांव में 121 करोड़ रुपए की लागत से 10 एकड़ क्षेत्र में बने nalanda खुला विश्वविद्यालय का नवनिर्मित भवन का उद्घाटन, muzaffarpur के श्री कृष्ण चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पताल परिसर स्थित होमी भाभा कैंसर अस्पताल एवं अनुसंधान केंद्र में बुद्धा ऑपरेशन थिएटर कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन, हेलीकॉप्टर के माध्यम से बिहार के पर्यटन स्थलों का भ्रमण और टेक्सटाइल पार्क और ब्रिटानिया बिस्किट फैक्ट्री का उद्घाटन शामिल है। लालू यादव से मिलने पहुंचे विधानसभा स्पीकर। बीते दिन बिहार विधानसभा के अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से मिलने के लिए उनके आवास पर पहुंचे। इस दौरान बिहार के पर्यावरण मंत्री और लालू प्रसाद के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव भी मौजूद रहे। वहीं इस मुलाकात को शिष्टाचार का मुलाकात बताया गया है, लेकिन बिहार के राजनीतिक गलियारों में इस मुलाकात के बाद चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया है। वहीं अपनी इस मुलाकात को लेकर विधानसभा स्पीकर अवध बिहारी चौधरी के द्वारा पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा गया कि उनके और लालू यादव के बीच कोई सियासी बातें नहीं हुई हैं, वो केवल नए साल की शुभकामनाएं देने के लिए राबड़ी आवास पहुंचे थे।
सीएम नीतीश की रैली पर बीजेपी के सम्राट चौधरी का तंज। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी के द्वारा 21 जनवरी को झारखंड के रामगढ़ में, 17 फरवरी को हरियाणा के रोहतक में और साथ ही उत्तर प्रदेश में भी रैली की जाने वाली है। ऐसे में इस रैली को लेकर बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा सीएम नीतीश पर तंज कसा गया है। उन्होंने कहा कि मैं हाथ जोड़कर मुख्यमंत्री से कहता हूं कि पहले बिहार को नीतीश कुमार संभाले, बिहार में कुछ बोले, उसके बाद अन्य राज्यों में कुछ बोले। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा देश की राजधानी दिल्ली में जदयू के विभिन्न प्रदेशों के पदाधिकारी और प्रभारियों के साथ अलग-अलग बैठक की गई थी, जिसमें पार्टी और चुनाव को लेकर चर्चा की गई थी। राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह पर जेडीयू का साफ संदेश। 22 जनवरी अयोध्या में बने भव्य राम मंदिर में श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है, जिसको लेकर जोरों शोरों से तैयारियां चल रही है। वहीं अब इस पर जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता केसी त्यागी के द्वारा कहा गया कि 22 तारीख को भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा का दिन है, यह हर हिंदुस्तानी के लिए गर्व की बात है। उन्होंने कहा कि खाली हिंदुओं के राम नहीं है बल्कि सबके हैं, लिहाजा इस अवसर को उत्साह, उमंग और बिना किसी भेदभाव के साथ मनाना चाहिए। बीजेपी के कुछ नेताओं के अति उत्साह के कारण समारोह को लेकर विवाद पैदा हो रहा है, लेकिन ऐसे अवसर पर हमें छोटे मोटे राजनीतिक लाभ नहीं देखने चाहिए। दरअसल राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा को लेकर राजनीतिक गलियारों में आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है। साउथ अफ्रीका के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच के लिए टीम इंडिया ने प्रैक्टिस सेशन में जमकर बहाया पसीना। साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले जाने वाले दूसरे टेस्ट मैच को लेकर भारतीय टीम के सभी खिलाड़ियों के द्वारा प्रैक्टिस सेशन में जमकर पसीना बहाया गया। इस प्रैक्टिस सेशन के दौरान भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा और यशस्वी जायसवाल बेहतरीन लय में दिखाई दिए। वहीं गेंदबाजी में मुकेश कुमार, प्रसिद्ध कृष्णा भी पूरे लय में दिखे। बता दें कि इस प्रैक्टिस सेशन का वीडियो बीसीसीआई के द्वारा एक्स पर शेयर किया गया है, जिसमें रविंद्र जडेजा और शार्दुल ठाकुर पूरी तरह से फिट दिखाई दे रहे हैं और जमकर प्रैक्टिस कर रहे हैं। रविंद्र जडेजा गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी भी कर रहे। बता दें कि भारतीय टीम को साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले गए पहले टेस्ट मैच में हार का सामना करना पड़ा था। ऐसे में इस दूसरे टेस्ट मैच में भारतीय टीम जीत हासिल करना चाह रही है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। छत्रपति शिवाजी महाराज ने सोलह में सूरत अभियान शुरू किया। पेशवा माधव राव प्रथम का निधन होने के बाद सत्रह सौ बहत्तर में उनके छोटे भाई नारायण राव ने गद्दी संभाली। भारतीय दंड संहिता अठारह सौ बासठ में लागू किया गया। देश में मनी ऑर्डर प्रणाली की शुरुआत 1880 में हुई। ब्रिटिश सरकार ने भारतीय मानक 1906 में स्वीकार किया। महात्मा गांधी को दक्षिण अफ्रीका में उनके कार्यों के लिए 1915 में वायसराय ने केसर ए हिंद से सम्मानित किया। बिहार की राजधानी patna के पास 1948 में स्टीमर नारायणी दुर्घटनाग्रस्त होने से 500 लोग डूबे। कश्मीर में युद्ध विराम की घोषणा उन्नीस सौ उनचास में हुई। भूटान ने पहला डाक टिकट 1955 में जारी किया। 1972 में बाघ को राष्ट्रीय पशु चुना गया। भारत और पाकिस्तान ने उन्नीस सौ बानवे में पहली बार अपने परमाणु प्रतिष्ठानों की सूचियों की अदला बदली की। कलकत्ता का नाम आधिकारिक तौर पर दो एक में कोलकाता हुआ था। 1875 में लखनऊ के प्रसिद्ध शायर हसरत मोहानी का जन्म हुआ। 1890 में भारत प्रसिद्ध राजनेता संपूर्णानंद का जन्म हुआ। अठारह में भारत के महान क्रांतिकारी महादेव देसाई का जन्म हुआ। अठारह सौ चौरानवे में प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक प्रोफेसर सत्येंद्र नाथ बोस का जन्म हुआ। 1914 में भारतीय राजकुमारी नूर इनायत खां का जन्म हुआ। 1920 में समाजवादी विचारधारा के महान भारतीय नेता मनीराम बागड़ी का जन्म हुआ। 1936 में 1950 से 60 की हिंदी सिनेमा की प्रसिद्ध अभिनेत्री शकीला का जन्म हुआ। उन्नीस सौ सैंतीस में प्रख्यात उपन्यासकार काशीनाथ सिंह का जन्म हुआ। उन्नीस सौ तिरालीस में भारतीय वैज्ञानिक रघुनाथ अनंत माशेलकर का जन्म हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि कथित तौर पर सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय से संबंध एक वेबसाइट सरकारी नौकरियों की पेशकश करने का दावा करती है और गैर वापसी योग्य पंजीकरण शुल्क के रूप में चार सौ पैंतीस रुपए की मांग कर रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि वेबसाइट भारत सरकार से संबंध नहीं है। Ministry of social justice and empowerment GOI की आधिकारिक website H T T P colon slash slash social justice dot G O V dot in है। गूगल मैप में हो रहा ये बड़ा बदलाव। टेक जगत की दिग्गज कंपनी गूगल अपने यूजर्स की प्राइवेसी को लेकर एक बड़ा बदलाव करने जा रही है। इसके लिए गूगल की मैप सर्विस का अपडेट पेश किया गया है, जो आपकी प्राइवेसी को बढ़ाएगा और उसके बाद सरकारें आपकी लोकेशन को एक्सेस नहीं कर पाएगी। गूगल ने एक ताजे अनाउंसमेंट में इस अपडेट की जानकारी दी है। गूगल के अनुसार मैप सर्विस के इस अपडेट के बाद गूगल मैप्स की लोकेशन हिस्ट्री अथॉरिटीज यानी कानून प्रवर्तन एजेंसियों जैसे पुलिस आदि के लिए वर्चुअली अनुपलब्ध हो जाएगी। गूगल के इस अपडेट को कानून प्रवर्तन एजेंसियों की दखल पर लगाम लगाने और यूजर्स की प्राइवेसी को बढ़ाने के प्रयास के रूप में देखा जा रहा है। बदलाव के बाद यूजर्स को इस बात की सुविधा मिलेगी कि वे अपनी लोकेशन हिस्ट्री यानी टाइमलाइन को क्लाउड पर स्टोर न कर डिवाइस में ही स्टोर करें। आज से शुरू हो रही सीबीएसई बोर्ड की दसवीं बारहवीं की प्रैक्टिकल परीक्षा। आज से केंद्रीय माध्यमिक परीक्षा बोर्ड की ओर से कक्षा दसवीं और बारहवीं की प्रैक्टिकल की परीक्षा आयोजित की जाने वाली है। ऐसे में जो भी विद्यार्थी इस परीक्षा में शामिल होने वाले हैं, उन्हें कुछ बातों को जानना बेहद जरूरी है, जिसके तहत विद्यार्थी रिपोर्टिंग समय से 30 मिनट पहले परीक्षा केंद्र पर पहुंचे, क्योंकि लेट होने पर परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। वहीं स्कूलों को यह सुनिश्चित करना होगा कि प्रयोगशालाओं में प्रैक्टिकल परीक्षा का आयोजन किया जाना है, वहां पर्याप्त चीजें हैं या नहीं। रीजनल ऑफिस को यह सुनिश्चित करना होगा कि स्कूलों की ओर से प्रैक्टिकल परीक्षाएं तय शेड्यूल के भीतर पूरी कर ली जाए और मार्क्स भी अपलोड कर दिए जाए। बता दें कि विद्यार्थियों को इंटरनल असेसमेंट को पास करने के लिए उम्मीदवारों को कम से कम तैंतीस प्रतिशत मार्क्स लाना होगा और ये मार्क्स थ्योरी परीक्षा से अलग होने चाहिए।
हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में भारत और किसी देश के कुडनकुलम परमाणु संयंत्र की भविष्य की बिजली इकाइयों के निर्माण पर समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? Option A America, option B Saudi Arab, option C रूस, ऑप्शन डी बांग्लादेश। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी रूस। अगला सवाल, हाल ही में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने भारत में बच्चों में कुपोषण से लड़ने के लिए किस राष्ट्रीय कार्यक्रम के दौरान बच्चों में कुपोषण के प्रबंधन के लिए एक नया मानकीकृत प्रोटोकॉल लॉन्च किया? ऑप्शन ए कुपोषण मुक्त भारत, ऑप्शन बी कुपोषण अभियान, ऑप्शन सी सुपोषित भारत सशक्त भारत, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सुपोषित भारत सशक्त भारत। अगला सवाल, गांधी जी ने किस गांव में 14 नवंबर 1917 को पहला स्कूल स्थापित किया था? Option A Barharwa Lakhan Sen, option B Bhatiyahi, option C Bhitharwa, option D Lakhiniyahi. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बरहड़वा लखन सेन। अगला सवाल, निम्न में से किसने प्लांटरों के समर्थन में चंपारण आंदोलन के दौरान रिपोर्ट तैयार किया था? Option A William Lewis, option B J C David, option C William Taylor, option D J A Sweeney. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी जे ए स्वीनी। अगला सवाल, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी राज्यपाल, ऑप्शन डी मुख्यमंत्री। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी राज्यपाल। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रवि कुमार राम, सदुल्लाह पलवे, विकास दास, अनवर करीम खान, प्रहलाद कुमार, अशोक कुमार, अतीक खान, अरशद अंसारी, मोहम्मद सकीर हुसैन, शिवशंकर कुमार यादव, राजीव कुमार, शशिकांत निराला, राजेश कुमार राज, टिंकू सिंह, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, साल 2024 के लिए आपने क्या क्या रेजोल्यूशन लिया है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।